जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the shadow of a tower is three time of its height, then the angle of elevation of the top of a tower. यानी कि यहाँ पे मुझे एक टावर दिया हुआ है और उसका एक एंगल दिया हुआ है, मुझे एंगल अभी पता नहीं है, मैंने माना कि वो थर्टी, वो थीटा थीटा है। यहाँ पर दे रखा है कि भाई इसकी जो हाइट है वो कितना है, उसकी शेडो थ्री टाइम्स है, यानी कि अगर ये वन है तो ये अंडर रूट थ्री होगी। ये तो मुझे कंफर्म है कि ये 90 डिग्री ही होगा, इसका मतलब पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करूँगा तो ये मेरे पास में कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, यानी कि ये वाली जो साइड है वो इसकी टू आ जाएगी। ये मेरे पास में कितनी अंडर रूट थ्री है, ये मेरे पास वन है। तो हम जानते हैं कि, कि अगर 90 डिग्री के सामने वाली साइड मेरी टू है तो वो 30 के सामने वाली ही वन होगी। तो इसका मतलब ये तो एंगल मेरे पास में 30 डिग्री आएगा, क्योंकि ये मेरे पास 60 है और 60 के सामने वाली साइड क्या थी मेरी रूट थ्री। एक बार फिर भी देख लेते हैं इसको। देखिए यहाँ पर क्या दे रखा था इसने, मुझे ये वन दे रखा था और ये मुझे कितना दे रखा था, रूट थ्री दे रखा था। तो ये मेरे पास में पी है, पी और ये मेरे पास बी, और थीटा मुझे कितना दे रखा था, मुझे निकालना था, तो टेन थीटा हो जाएगा। तो पी की वैल्यू वन बाय में रूट थ्री इजकल टू में कितना हो जाएगा मेरे पास में टेन थीटा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ भाई टेन थर्टी डिग्री बराबर में क्या हो जाएगा मेरे पास में टेन थीटा। यहाँ से ये कटा तो थीटा इजकल टू कितना हो जाएगा मेरे पास में आपका थर्टी डिग्री। यानी कि ऑप्शन जो बी होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।